नमस्कार दोस्तों। जब भी किसी इंसान के बारे में मैं पढ़ता हूँ, सफल इंसान के बारे में, तो मैं ये जानने की अक्सर कोशिश करता हूँ कि हम सब का जन्म एक जैसा हुआ है, एक साथ हुआ है, एक सिचुएशन में हुआ है, लेकिन कुछ लोग ने कैसे अपनी परिस्थितियों को बदला और जीवन में बहुत कुछ हासिल किया। अभी हाल में ही रतन टाटा जी का निधन हुआ है और ये भारत के एक बहुत ही सफल व्यक्ति थे। तो मेरी उत्सुकता हुई, इनके बारे में बहुत कुछ हमने सुना है, टाटा का नमक हम सब ने खाया है और नमक का कर्ज तो अदा करना ही है। तो बड़ी एक्साइटमेंट हुई मुझे इनके बारे में जानने के लिए कि क्या ऐसा खास था इनमें कि ये खास व्यक्ति बने। हम सब अपने जीवन में प्रयास करते हैं, ऐसा कोई नहीं है जो इस जीवन में आया है वो प्रयास नहीं करता है कि वो सफल बने, लेकिन कुछ ही लोग इतना सफल क्यों हो पाते हैं और क्या उन्होंने अलग किया, कैसे उन्होंने शुरुआत की, तो इसको जानने की मेरी बड़ी उत्सुकता थी। तो मैंने जाना और थोड़ा बहुत जो मैंने रिसर्च किया वो मैं आपके साथ साझा करना चाहता हूँ। किस सोर्स से किया है वो भी मैं दिखाऊंगा, क्योंकि अक्सर देखिए दूसरों के चीज़ों से हम सीखेंगे। हम सब इस जीवन में आए हैं और इस जीवन को हम जितना ज़्यादा सफल बना सकें, जितना ज़्यादा अच्छे तरीके से जी सकें, उतना अच्छी बात है। और जितना हम इसको अंडरस्टिमेट करके कॉम्प्रोमाइज़ करना सीख जाएंगे कि नहीं ये नहीं मिलेगा वो नहीं मिलेगा, तो वही जब सफल व्यक्ति की अगर हम बायोग्राफी पढ़ते हैं या उनके बारे में जानते हैं तो हमें उस चीज़ का आइडिया लग जाता है कि क्या अलग करना है हमें जीवन में। तो अगर हमें रतन टाटा जी के बारे में जानना है कि वो कैसे इतने सफल हुए, तो उसके लिए हमें थोड़ा सा बैकग्राउंड में जाना पड़ेगा और देखना पड़ेगा कि टाटा का जो बिजनेस है वो कहाँ से शुरुआत होती है। तो उस शुरुआत को जानने के लिए हमें सबसे पहले जाना पड़ेगा जमशेद जी टाटा, और उसके पहले भी जाना पड़ेगा हमें जमशेद जी टाटा से पहले किन्होंने इस बिजनेस की नींव डाली थी। तो नींव डाली गई थी इस बिजनेस की नुसरवनजी और जीवन भाई टाटा के द्वारा। अब ये क्या कहानी है, बात है 1822 की। गुजरात में एक पारसी पुजारी थे और वो पूजा करते थे और अपना जीवन यापन करते थे। फिर उनका एक पुत्र होता है, उस पुत्र का नाम होता है नुसरवंजी। और नुसरवंजी जो थे ये बड़े ही मोटिवेटेड आदमी थे अपने जीवन में। इनका था कि नहीं, मैं साधारण व्यक्ति बन के नहीं जीऊँगा, मुझे कुछ अलग करना है और मुझे घर से बाहर निकलना है, मुझे बड़ा हासिल करना है, बड़ा अचीव करना है। तो इनके पिताजी ने इनकी शादी 16 साल की उम्र में कर दी। उस वक्त जल्दी शादी होती थी, कोई बहुत नई बड़ी बात नहीं थी। उनका एक पुत्र भी हो गया जब ये 18 साल के हुए, लेकिन इनकी जो महत्वाकांक्षा थी वो नहीं मरी। इन्होंने कहा कि नहीं, मुझे बड़ा हासिल करना है और मैं कुछ बड़ा जीवन में करूंगा। तो अपना अपनी वाइफ और अपने बच्चे के साथ ये बॉम्बे आ जाते हैं। बॉम्बे आने के बाद इन्होंने एक ट्रेडिंग कंपनी में काम किया और उनको वहाँ समझ में आया 2 साल काम करने के बाद कि अभी भारत में कॉटन का जो एक्सपोर्ट इंपोर्ट का काम है ये बहुत अच्छा स्कोप है इसका।
तो इसी काम में वो काम सीखना स्टार्ट किया और छोटा सा अपना इन्होंने ट्रेडिंग का स्टार्ट किया काम। उस वक्त के लोगों ने भी लिखा है कि कई लोगों ने रोका कि अपना काम मत करो, वेतन बहुत अच्छी चीज़ है, हर महीने के अंत में वेतन मिल जाता है, अपना काम करोगे कई तरह का स्ट्रगल आएगा, क्या आएगा। लेकिन इन्होंने कई उनकी बातों को नहीं सुना और इन्होंने अपना काम स्टार्ट किया। अपना काम स्टार्ट करने के बाद शुरुआत में इनको थोड़ा बहुत फ़ायदा हुआ, थोड़ा बहुत नुकसान हुआ। इनको फ़ायदा तब हुआ जब 1861 में अमेरिकन सिविल वार स्टार्ट हुआ। समझिए अमेरिकन सिविल वार से क्या संपर्क है। अमेरिकन सिविल वार से हुआ ये कि अमेरिका उस वक्त कॉटन सबसे बड़ा सप्लायर था। जब वहाँ सिविल वार हो गया तो वहाँ से कॉटन की सप्लाई रुक गई। अब अल्टरनेट सोर्स में इंडिया डेवलप हुआ और इंडिया में जिन्होंने ट्रेडिंग खोला था उनको बहुत फ़ायदा हुआ। इतना फ़ायदा हुआ कि इनको थोड़े बहुत पैसे आ गए और उसके बाद इन्होंने सोचा कि नहीं, अब मैं अपना ट्रेडिंग से ज़्यादा हम कॉटन बनाएंगे और कॉटन बनाने के लिए उन्होंने कॉटन मिल स्टैब्लिश करने का प्लानिंग किया। कॉटन मिल स्टैब्लिश करने का प्लानिंग किया इन्होंने। उसके लिए इन्होंने एक बैंकरप्ट कंपनी थी, तेल की कंपनी थी, उस कंपनी को खरीदा, बैंकरप्ट ऑयल मिल को, और अठारह सौ उनहत्तर में, और उसके बाद इन्वेस्टर से पैसे उठाए और वहाँ पे इन्होंने अलेक्जेंड्रा मिल नाम से अपना मिल स्टैब्लिश किया। शुरू में इनको अच्छा खासा चल रहा था बिजनेस, लेकिन तभी क्या होता है, जो अमेरिकन सिविल वार है वो ख़त्म हो जाता है और जो डिमांड इंडिया से जनरेट हुआ था वो डिमांड, इंडिया का डिमांड ख़त्म हो जाता है। कंपनी इनकी लॉस में जाने लगती है। शुरुआती दौर में प्रॉफिट होता है, कंपनी लॉस में जाने लगती है। इतनी लॉस में जाती है कि जो इन्वेस्टर है इनके पीछे पड़ जाते हैं और बोलते हैं कि अब आप सैलरी पे काम कीजिए, और इनकी सैलरी को 20 पाउंड फिक्स कर दिया जाता है कि अब आपकी सैलरी मात्र 20 पाउंड रहेगी, आप 20 पाउंड पे काम कीजिए, नहीं तो कंपनी बेच दीजिए। इन्होंने हिम्मत नहीं हारा। इन्होंने कहा कि नहीं, मैं हिम्मत नहीं हारूंगा, मैं अपने जो डेडिकेशन है, ड्रीम है, इससे अपने आप को प्रूव करके दिखाऊंगा। और उसके बाद ये कंपनी इनकी आई, प्रॉफिट में आई, लेकिन ऐसा नहीं था कि उन्होंने बहुत नाम रोशन किया। इन्होंने अपने जीवन में चार गोल बनाए थे। एक था आयरन और स्टील कंपनी सेटअप करना, क्योंकि उस वक्त स्टील की बहुत डिमांड थी, ठीक है। एक वर्ल्ड क्लास इंस्टीट्यूशन करना कि भारत के लोगों को पढ़ने के लिए बाहर नहीं जाना पड़े। एक अच्छा होटल स्टैब्लिश करना, क्योंकि उस वक्त ना होटल के बाहर लिखा रहता था dogs Indians are not allowed. वो इनको बड़ा चुभा था कि मैं एक अपना अच्छा होटल स्टैब्लिश करूंगा और एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट कि बिजली भारत में सबको मिल सके। बहुत बड़ी विजनरी थे। इनका होटल का जो सपना था वही पूरा हो पाया इनके जीवन काल में, और इन्होंने Taj Mahal hotel Colaba water front Mumbai में 3 दिसंबर 1903 को स्टार्ट किया, ठीक है। जमशेद जी टाटा के बाद उनके दो पुत्र होते हैं, रतन टाटा और दोराबजी टाटा। दोराबजी टाटा टाटा ग्रुप की कमान संभालते हैं और जो उनका स्टील प्लांट का सपना था उन्होंने 1910 में पूरा किया।
स्टील प्लांट लगाने से फ़ायदा क्या हुआ? 1914 में वर्ल्ड वार वन स्टार्ट होता है और स्टील की बहुत ज़्यादा डिमांड हो जाती है। जैसे कि भारत में रेलवे लाइन बिछाना था, टैंक्स बनाना था, एरोप्लेन में ज़रूरत पड़ती है और टाटा उसको सप्लाई करता है। और ब्रिटिशर्स ने जब 1918 में जब वर्ल्ड वार वन ख़त्म होता है तो उन्होंने कहा था टाटा स्टील सेव्ड अस, ये स्टेटमेंट उनके द्वारा दिया गया था। टाटा स्टील ने उतना उन्होंने मदद किया। दोराबजी टाटा के बाद आप जब वंशज देखते हैं तो नुसरवंजी टाटा के ब्रदर इन लॉ होते हैं दादा भाई, दादा भाई के पुत्र होते हैं आर डी टाटा और आर डी टाटा के पुत्र होते हैं जे आर डी टाटा। इनके पास कमान जाती है और जे आर डी टाटा क्या करते हैं कि टाटा ग्रुप का जो सपना था उसको और आगे ले जाते हैं। भारत आने के बाद ये इनको हवाई जहाज़ से बहुत प्रेम था। इनका एक मित्र थे, उनके पिताजी पायलट थे, तो उन्होंने सोचा कि नहीं मैं भारत में अपना एविएशन स्टार्ट करूंगा। तो इन्होंने अपना टाटा एयरलाइंस स्टार्ट किया था, जिसको कि इनको father of Indian civil aviation भी कहा जाता है। टाटा का जो बिजनेस था वो बहुत अच्छा चल रहा होता है। अब बारी आती है रतन टाटा की। रतन टाटा क्या थे, इनके पिताजी ने इनको पढ़ाई के लिए यूएसए भेजा, वहाँ से इन्होंने बैचलर ऑफ आर्किटेक्चर किया और भारत आए और काम, क्योंकि जे आर डी टाटा इनके चाचा लगते हैं, तो इनको लगा कि अब चाचा से क्या काम मांगने जाएं, तो इन्होंने अपना एक रिज्यूम बनाया और रिज्यूम बना के इन्होंने अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया। जब स्टार्ट कर दिया अप्लाई करना तो इनको आईबीएम में नौकरी मिल गई। आईबीएम में नौकरी मिलने के बाद ये अपने आईबीएम में काम कर रहे थे। एक दिन इनके चाचा इनको बुलाते हैं, जे आर डी टाटा जो होते हैं ये बुलाते हैं और बोलते हैं कि एक हमारी कंपनी है जो कि बंद होने के कगार पे है। कंपनी का नाम था national radio and electronics, short form में उसको नेल्को कहा जाता है। तो ये कंपनी है और इस कंपनी में मैं चाहता हूँ कि तुम इस कंपनी को बंद होने के कगार पे है और तुम इस कंपनी को सक्सेसफुली इसको अगर उठा सकते तो उठाओ। अब यहाँ जो बैकग्राउंड है, कई लोगों ने बोला कि चाचा इनसे जलन खाते हैं कि ये बिजनेस में नहीं आए, इसलिए एक बंद होते हुए कंपनी जो कि बुरे हाल में है वो इनको इनके सर पर डाल दिया, जिसका कि मार्केट शेयर मात्र दो परसेंट था। अब रतन टाटा के लिए एक चैलेंज था। रतन टाटा ने इस चैलेंज को लिया कि नहीं, मैं अपनी मेहनत से इस कंपनी को इंप्रूव करूंगा। ये कंपनी रेडियोज बनाती थी, इलेक्ट्रॉनिक्स में थी। कंपनी लॉस में इसलिए जा रही थी क्योंकि इंडिया में इलेक्ट्रॉनिक्स का कोई भी डेवलपमेंट नहीं था उस वक्त। ये उसके रूट कॉज में गए कि कंपनी क्यों नहीं डेवलप हो रही, तो पता चला कि इंडिया टेक्नोलॉजी के फील्ड में बहुत पीछे है। तो इन्होंने सो, सोचा कि मैं टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव करूंगा और टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव करने के लिए ये जो भी डेवलप्ड नेशन है वहाँ गए, वहाँ से टेक्नोलॉजी लेके आए और मात्र दो साल के अंदर इस कंपनी को इन्होंने प्रॉफिटेबल बना दिया, जो कि बहुत अच्छी बात थी। और यही इन्होंने टीसीएस की शुरुआत का सोचा था कि भारत में एक ऐसी टेक्नोलॉजी कंपनी बनाऊंगा जिससे फॉरेन या डेवलप्ड नेशन हमसे टेक्नोलॉजी ले। तो उसके बाद जेआरडी टाटा को इनमें पोटेंशियल दिखा और इनको इन्होंने अगला चेयरमैन बनाया। रतन टाटा 21 साल तक चेयरमैन रहे और 21 साल तक चेयरमैन रहने में उन्होंने कंपनी का 40 गुना बड़ा किया और प्रॉफिट को 50 गुना इन्होंने बढ़ा दिया।
एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। कंपनी का उन्होंने बहुत ज़्यादा एक्सपेंशन किया। कई अच्छे कई ख़राब एक्सपीरियंस हैं। एक ख़राब एक्सपीरियंस इनके साथ ये है कि इन्होंने बोला कि मैं एक अफोर्डेबल गाड़ी बनाऊंगा। एक बार ये देख रहे थे कि भारतीय जो परिवार हैं वो चार या पाँच सदस्य का होता है, दो या तीन बच्चे होते हैं, एक माता पिता होते हैं, उनको स्कूटर पर जाना होता है क्योंकि गाड़ियाँ बड़ी महंगी आ रही होती हैं। तो इन्होंने सपना बनाया कि मैं सबके लिए अफोर्डेबल कार बनाऊंगा। टाटा नैनो उन्होंने लॉन्च किया। टाटा नैनो फ्लॉप हो गई। क्यों? क्योंकि इसमें मार्केटिंग का ही दिक्कत हो गया। उसको बनाया गया गरीबों की कार करके। अब इंसान सोच रहा था कि मैं अपना इमेज और स्टेटस खराब नहीं करूंगा गरीबों की कार लेके, इसलिए वो फ्लॉप हो गया। इन्होंने तब भी पीछे नहीं हारे और उसके बाद टाटा ऑटोमोबाइल को इन्होंने भारत की नंबर वन ऑटोमोबाइल कंपनी बनाई। एक और किस्सा है इनका, बहुत ही इंपॉर्टेंट किस्सा है। जब टाटा इंडिका लॉन्च हुई थी तो इंडिका में टेक्नोलॉजी को लेकर बड़ी परेशानी हो रही थी और ये इस चीज़ में इतना फ्रस्ट्रेट हो गए थे टाटा ग्रुप कि ये चाहते थे कि इसको किसी बड़ी कंपनी को हैंडओवर कर दें क्योंकि वो इसको चला सके, क्योंकि उस वक्त टाटा पावर्स और कई क्षेत्र में टाटा फोकस करना चाह रही थी। तो ये फोर्ड कंपनी के मालिक के पास गए, उनके साथ पूरी मीटिंग हुई, सारा डील हो गया। जब सारा डील हो गया तो फोर्ड कंपनी के मालिक ने कहा कि तुम्हें ऐसा कुछ काम करना ही नहीं चाहिए था जो तुम्हारे बस का नहीं है। तुमने एक रद्दी कंपनी बना दिया, उसको हम इंप्रूव करेंगे, चलो कोई बात नहीं, कर लेंगे। इतना सुनना था कि रतन टाटा को गुस्सा आ गया, उन्होंने डील कैंसिल की, वापस आ गए। टाटा इंडिका पे उन्होंने अपनी पूरी जान डाल दी और Tata Indica one of the best selling car बनी। हुआ ये कि उसके बाद जो फोर्ड कंपनी थी वो दिवालिया हो गई और जो उनके दो गाड़ियाँ थी, जगुआर और लैंड रोवर, वो टाटा ने ही खरीदा और टाटा ने ही उनको फंडिंग किया। तो ये कहानी है हिम्मत की, ये कहानी है ड्रीम की, ये कहानी है आत्मविश्वास की कि जब आप किसी भी चीज़ को चाह लेते हैं तो आप बड़ा से बड़ा मुकाम हासिल कर लेते हैं। पूरी जीवनी हमने देखा कि कहाँ से शुरुआत हुई। अगर नुसरवंजी टाटा अपने पिता के धंधे में लग जाते, सोचते कि आराम की ज़िंदगी जीऊं, तो ये जो टाटा ग्रुप है जिसने भारत को एक नई पहचान दी, वो नहीं संभव हो पाता। उसके बाद रतन टाटा, जब जेआरडी टाटा ने इनको एक मौका दिया कि तुम्हें एक बंद, एक बैंकरप्ट कंपनी देने जा रहा हूँ, तुम उसमें सुधार करो, ये सोचते कि अरे यार ये फालतू चीज़ मुझे दे दिया, कुछ अच्छा बना बनाया देते मुझे, तब मैं उसको अच्छा करता। तो इन्होंने सिचुएशन और परिस्थिति के अपने आप को सरेंडर नहीं किया, इन्होंने अपने आत्मविश्वास और मेहनत से उस चीज़ को इम्प्रूव किया जिसका कि फल इन्हें मिला। नौ तारीख को इनका निधन हो गया है और हम सब बड़े गमगीन हैं इसमें कि एक रतन हमारे देश के चले गए। जैसा इनका नाम था रतन टाटा, वैसे ये रतन थे देश के लिए। तो हमें भी अपने जीवन में अगर कुछ भी सफलता पानी है तो हमें इनके लाइफ से इंस्पिरेशन लेना चाहिए कि कितने भी ख़राब सिचुएशन हो, कितना भी एक्सट्रीम सिचुएशन हो, हिम्मत नहीं हारना है, कोशिश करना है। कोशिश आप कीजिएगा, अपने आप रास्ता बन जाता है। चलिए, नमस्कार।